आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। हाँ जी, आजकल जो आ रहा है फाइनेंशियल ईयर 17-18 के भी कुछ Notice आ रहे हैं, लेकिन आपका कंफ्यूजन ये होगा कि सर फाइनेंशियल ईयर 17-18 के Notice तो अब आ ही नहीं सकते, क्योंकि वो Notice तो टाइम बार्ड हो गए हैं, उनका तो टाइम पीरियड निकल गया है। तो बात करते हैं कि भाई ये Notice क्यों आ रहे हैं, इनका टाइम पीरियड क्या होता है और क्यों निकल गया है, और अगर फिर भी Notice आ रहे हैं तो इन Notice का रिप्लाई कैसे आप करोगे। तो बात करते हैं कि 14 नवंबर 2022 को एक Notice आया। डेट क्या है जी? 14 नवंबर 2022। अब जरा इसका समझना कि इसकी ड्यू डेट क्या थी Notice आने की। अगर हम बात करते हैं तो फाइनेंशियल ईयर 17-18 है और जो Notice आया है वो सेक्शन 73(1 में आया है। ठीक है जी, सेक्शन 73(1 में Notice आया है। अब जो हमारा सेक्शन 73 है वो क्या कहता है कि जब भी कभी भाई तुम्हारी GSTR 9-9C की जो डेट होगी उसके 2 साल 9 महीने के अंदर आप हमें Notice भेज सकते हो। जब आप सेक्शन 73 को पढ़ोगे तो उसमें वाली बात क्लियर लिखी है। सर हमने तो सेक्शन 73 पढ़ा ही नहीं, कोई बात नहीं अगर नहीं पढ़ा है तो। अभी हमारा जो कोर्स है 19 फरवरी को स्टार्ट हो रहा है, ये लाइव कोर्स है जूम पर। हम इसके अंदर आपको सारे सेक्शन पढ़ाएंगे, सारा प्रैक्टिकल कराएंगे, सारी थ्योरी। इसमें सीट लिमिटेड है, जूम ऐप पर क्लासेस होंगी। तो अगर आपने अभी तक इसका रजिस्ट्रेशन नहीं लिया है तो फटाफट रजिस्ट्रेशन ले लो। ये इंडिया में मैं पहली बार ऐसा कोर्स करा रहा हूँ, ठीक है। इससे पहले मैंने अभी तक Google Drive face to face करा, तो आप इसमें रजिस्ट्रेशन करा लें। अब मुद्दा आता है कि भाई सेक्शन 73 में जब टाइम पीरियड हमारा 2 साल 9 महीने है तो 2 साल 9 महीने कहाँ से है? एनुअल रिटर्न की ड्यू डेट से। तो एनुअल रिटर्न की ड्यू डेट फाइनेंशियल ईयर 17-18 के केस में क्या थी? तो अगर आपको याद हो फाइनेंशियल ईयर 17-18 के केस में जो हमारी ड्यू डेट थी वो ड्यू डेट थी 5 और 7 फरवरी। कुछ स्टेट्स के लिए 5 फरवरी, कुछ स्टेट के लिए 7 फरवरी 2020। ये कौन से साल की बात कर रहा हूँ मैं? फाइनेंशियल ईयर 17-18 की एनुअल रिटर्न। अब सर यहाँ से 2 साल 9 महीने अगर आप लगाओगे, क्योंकि सेक्शन 73 में जो Notice आता है वो 2 साल 9 महीने में आता है, तो ये खत्म हो जाता है 5 और 7 नवंबर को, और जबकि Notice कब आया है? 14 नवंबर को। तो अब आप कहोगे सर ये तो टाइम बार है, ठीक है ना जी, नवंबर में Notice आ रहा है, दिसंबर में आ रहा है, जनवरी में आ रहा है, फरवरी में आ रहा है। हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हो, ये टाइम बार है, लेकिन एक नोटिफिकेशन आई थी 5 जुलाई 2022 को।
और इस नोटिफिकेशन ने क्या बोला था 5 जुलाई 2022 को जब ये नोटिफिकेशन आई, इसने क्या बोला कि हम ना टाइम लिमिट बढ़ा रहे हैं, ठीक है ना। तो इसने क्या करा, सेक्शन 73(10 की और सेक्शन 73(9 की, इन दोनों की टाइम लिमिट बढ़ा दी, Notice इशू करने की भी और ऑर्डर निकालने की भी। और कौन से पीरियड के लिए बढ़ाई है, 17-18 के लिए। और क्या टाइम लिमिट करती है, 30 सितंबर 2023। तो अगर किसी को Notice जो अभी जनवरी में आ रहा है, फरवरी में आ रहा है, नवंबर दिसंबर में आ रहा है, इस नोटिफिकेशन की वजह से, तो ये टाइम बार्ड नहीं होता है। अगर आप सेक्शन को देखोगे, कैलकुलेशंस करोगे तो ये टाइम बार्ड है, लेकिन इस नोटिफिकेशन के आने की वजह से, जो कि 5 जुलाई 2022 को आई थी, कौन से सेक्शन में आई थी, सेक्शन 168 ए के अंदर। तो यहाँ पर इस नोटिफिकेशन के आने की वजह से अब इनका टाइम एक्सटेंड हो गया है। तो इसलिए आप इस तरह के Notice को टाइम बार्ड नहीं कह सकते। लेकिन फिर भी करना क्या है, जब Notice आ रहा है, हो सकता है क्या पता ऑफिसर को ये बात ना पता हो, क्या पता ऑफिसर हमारी वीडियो ना देख रहा हो और आप देख रहे हो, तो आप कम से कम एक लाइन लिख देना। फिर ऑफिसर तुम्हें कहेगा नहीं भाई नोटिफिकेशन आने से टाइम बढ़ गया था, क्या पता तुम बच भी जाओ, ठीक है। तो आप ये लिख सकते हो कि भाई यहाँ से इसका टाइम 2 साल 9 महीने था, ठीक है ना, तो ये टाइम बार हो गया है, ठीक है। एक बार आप डिस्कशन कर सकते हो, क्या पता ऑफिसर ड्रॉप कर दे, हालांकि ठीक है ना नोटिफिकेशन आने के बाद ये टाइम बढ़ गया है। तो इसी तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ कि नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो आपको जो नॉलेज लेनी है ये हमारे लाइव बैच से ले सकते हो। बाकी हमारे इस संडे भी वेबिनार है, नेक्स्ट संडे भी वेबिनार है। हम अप्रोक्सीमेट, ठीक है ना, साल में 50 वेबिनार करते हैं। अगर किसी को उसकी एनुअल मेंबरशिप चाहिए तो वो ले सकता है। और हाँ, 18 फरवरी को ना बजट में जो चीज़ें आई थी, ठीक है, उसके बाद अब GST काउंसिल की मीटिंग है, तो इसकी ना हमारी मैगजीन आएगी, ठीक है ना, हमारी मैगजीन आएगी मार्च में। जो भी परसों की जो GST काउंसिल की मीटिंग होगी उसमें जो भी चेंजेस हो गए हम अपने यूट्यूब पर भी बताएंगे, और साथ के साथ हम किस में बताएंगे, अपनी मैगजीन में। तो अगर किसी ने अभी तक मैगजीन सब्सक्राइब नहीं करी है तो वो करा ले। सर क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं, ठीक है ना, इस बार की GST काउंसिल में तो 9 और 9C की लेट फीस पे कुछ रिलैक्सेशन आ सकता है, जीएसटीआर 10 की जो फीस है, ठीक है ना, उस पर रिलैक्सेशन आ सकता है। अच्छा सर, अभी ना आपने मेरे यूट्यूब चैनल पर कुछ वीडियोस देखी होंगी जिसमें मैं सीए इंटर को पढ़ा रहा हूँ। तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अभी हम इस चैनल पे सीए इंटर का GST भी पढ़ाएंगे।
तो अगर आपके रिलेशन में कोई व्यक्ति है जो सीए इंटर का GST पढ़ना चाहता है तो आप उन्हें हमारी वीडियो को रेफर कर सकते हैं। और ये जो सीए इंटर की जो वीडियो डालेंगे हम अपने यूट्यूब चैनल पर, ये GST की होंगी। तो इसलिए अगर आपको भी समय मिले, जो भी प्रोफेशनल है, कोई ये सोचेगा मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैं एडवोकेट हूँ, मैं सीए इंटर का क्यों पढ़ूँ, लेकिन अगर आप इसे पढ़ते हो तो आपकी नॉलेज बढ़ेगी, ठीक है ना। तो या तो आप हमारा लाइव कोर्स ले लो और जो सीए की तैयारी कर रहे हैं वो हमारा सीए इंटर का ये वाले बैच में एडमिशन करा ले, और वीडियोस आप दोनों देखते रहे हमारे चैनल पे। ये ना सोचे तो सीए इंटर की है बच्चों के लिए, मेरे लिए नहीं है, क्योंकि उसमें ना डीप एनालिसिस होता है। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना, कमेंट बॉक्स में कमेंट डालकर हमें बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी। क्या आपको भी 73 के Notice आ रहे हैं, क्या 17-18 के Notice आ रहे हैं, तो आप उनका कैसे रिप्लाई कर रहे हैं, क्या आप इस वाली नोटिफिकेशन को कंसीडर कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये सारी बातें मुझे बताना। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.